यहां लीटी जो की यूपी और विहार की फेमस रेसिपी है और यह चने के सत्तू से बनाया जाता है तो आईए इसके लिए जान लेते हमें क्या-क्या सामेगी चाहिए इसके लिए सबसे पहले हमने सत्तू लिया है सत्तू जो की चने का सत्तू है किसे जो इसका टेस्ट है लीटी का बहुत अच्छा आता है इसलिए आप चने के सत्तू ही लेजेगा मैंने एक बारी कटा हुआ प्यास लिया है तीन से चार लसन की कलिया लिया है जिसे मैंने कदू कस कर लिया है इक आगी इंच का मैंने अद्र अजवाइन यह है मंग्रेला जिसे कलोंजी भी कहा जाता है इसके अलावा हमने बारिक कठा हुआ धन्या लिया है नमक स्वादनुसाल एक मैंने नुंगू लिया है बड़ा इसके अलावा हमने मस्टर्ड ओयल लिया है एक बड़ा चमच यह हमने आटा गूता हुआ ले लिया है पहले ही आटे को और यह आटा जैसे हम पोड़ी के लिए गूते हैं ना ज्यादा टाइड होता है ना ज्यादा लूज होता है हमें बिलकुल नॉर्मल आटा रखना है तो इसके जो हमारे चस्टू है का मधी ना जालेंगे अब इसमे जो मारे बारीक कटे हुए यची अधना में ज्यूट सब्सक्राइब है मैं ersंगता ही इसके तरह के इस द्ऱाइज हब बारीक कटा हुए हरी मिर्च है आजवाईन जिसे हमने एक छोटा चमठ लिया है इसके अलावा हमने आधा चमाच को लॉंजी जिसे मंग्रेला भी कहते हैं यह डाला है धनिया पत्ता नमक की बारी आती है जिसे हम स्वादन सा डालेंगे एक चमाच डाला है यह लाइमन जूस जो के एक बड़ा निम्वू है इसको हमने नीचे ओल लिया है अच्छी तरीके से इभी आट कर देंगे यह मस्टर्ड वाइल है यह देखिए मैं छोटे चमाच से डाल रहे हूं यह हमने लगबर तीन चमच लिया है इन या कि हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे अब इसमें त्यार कर लिया है अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के और इसको मिलाएंगे जो हमेरे स्टाफिंग है इस पूच्छे से हमने त्यार कर लिया है देखिए आई अब इसे भढ़ना कैसे है देख लेते हैं सबसे पहले हमने आटा लिया है और आटे की प्रोई तोड़ेंगे अब यह हमने मीडियम अकार के लोई काट ली है अब इसमें हम अपने स्टाफिंग भरेंगे सबसे पहले मैंने आटा लिया है इसमें आटा हम इस तरीके से लगाएंगे अप्छा आटा देंगे हम प्रेस कर लेंगे इसको हम बेलन की मदद से बेल लेंगे जैसे हम पूरियें बेलते हैं इससे छरी के से बेलने के बाद इसे हम सी इस टरीके से हाथेले पे रखेंगे और ये जो हमारा स्ट्राफिंग है इसमें हम भरेंगे याद रहें बहुत ज्यादा ना भरें और जब हम इसे फ्राइ करेंगे तलेंगे तो ये निकल सकती है और इसको हम इस तरीके से करेंगे घुमाते हुए अच्छी तरीके से इसको हम हलका सा बेल लेंगे इसको हम हलका सा बेल लेंगे कि इस तरीके से और आखी इसे प्रतन पर रखूंगी मैंने इक ठाली लिया है इसमें मैं सुखा हाटा है सब्सक्राइबं तो यह गई चिपके नहीं इसरे हम रखते जाएंगे इस तरीके से इसी तरह से हम अपनी और भी लिटी तैयार करेंगे अब ये हमने अपनी लीटी तियार कर लिए है आप अपनी हिसाब से आप चाहे तो बड़ी भी बना सकते हैं मैंने कुछ लीटी बड़ी भी बनाई है देखिए अपने छोटी के बनाई है आपको जो साइज पसंद वो सबसे बना सकते हैं इसे तन्ने के लिए मैंने कड़ाई में टेल गरम कर लिया है मैंने यहां रिफाइन का इस्तमाल किया है आप चाहें तो मस्टर्ट आइल भी यूज कर सकते हैं हमारा बनाद गरर्म हो गया है सबसे पहले मैंने एक लीटी उठाई है देखिए इसका जो एक्स्टा आटा है क्योंकि हमने इसे आटे पे रखा हुआ था इसका हम जो आटा है वो अच्छे तरह किसे अटा रहेंगे कि अग्सक्रणार में प mess रखलंगी और इक साइट में मततल हुआ हं एक साइट में जाएं isolopy मेंメपने में। एक पार में मैंने दो ही डाला है क्योंकि हमारे कड़ाई बहुत जादा बड़ी नहीं है ओपर से हम पलेस पो अलका साथ दबाएंगे और पर फलटेंगे यह रिखिए एक साइड हमारा जो है अरुका सुनहेरा कलर हो चुका है तो हम फलट के देख लेते हैं अब यह हमारे दोनों साइड गोर्डन कलर हो चुके हैं जिसको हम निकाल लेंगे इसी तरीके से हमारी बाकी की लीटिया भी तल लेंगे हैं तो फ्रेंट्स यह हमारे यमी लीटि बनके तया है जो कि खाने में बहुत ठेस्ट्री लगता है और इसके साथ आप आलू का भरता और बैगन का भरता भी बना सकते हैं जो कि मैं आपको अपने पहले वीडियो में बना के दिखा चुकी हूं और उसके लिए आप हमारे चैनल पर जाके हमारी वीडियो देख सकते हैं और इसके चान को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा फ्रेंड्स में आप से से मनूंगी अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद